आश्विन कृष्ण पक्ष के पंद्रह दिन पितृपक्ष कहलाते हैं और इन पंद्रह सोलह दिनों में हम अपने पितरों के प्रति श्रद्धा से जो कृत्य करते हैं उसे श्राद्ध कहा जाता है। श्राद्ध कर्म प्रत्येक हिंदू के लिए अनिवार्य है और विशेष रूप से यह दायित्व समझते हुए उसको यह कर्म अवश्य करना चाहिए। श्राद्ध कर्म करने से हम जो है पितृ ऋण से मुक्त भी होते हैं और श्राद्ध कर्म के माध्यम से हम अपने पितरों को वर्ष भर के लिए तृप्त भी करते हैं। पितृलोक से हमारे पूर्वज पृथ्वीलोक पर इस आशा को लेकर के आते हैं कि हमारे जो घर वाले हैं वो हमें पिंडदान करेंगे, तिलों की अंजलियों का दान करेंगे, जलांजलि दान करेंगे, तो हमें वहां जाना चाहिए। लेकिन वो जब यहाँ आते हैं और श्रद्धा से उन्हें वह वस्तु या उनके उनके निमित्त वो कर्म संपादित नहीं होता तो वो बड़े ही अप्रसन्न होते हैं, जिससे अनेकों प्रकार की व्याधियां हमारे यहाँ लग जाती है, क्योंकि पितृ हैं और वो हमें वो हमसे नाराज नहीं होने चाहिए। तो पितरों को प्रसन्न करने के लिए जब हम उनके लिए श्रद्धा से श्राद्ध करते हैं तो एक शास्त्र में प्रमाणिक बात है और वो ये ये बात है कि आयु पुत्रान यशः स्वर्गम कीर्तिम पुष्टिम बलम श्रियम पशून सौख्यम धनम धान्यम प्राप्नुयात पितृपूजनात्। केवल पितृपूजन से जो है धर्मशास्त्रों में यह वर्णन है कि दीर्घायु पुत्र पौत्रादि को प्राप्त करता है, यश को प्राप्त करता है, पुष्टि बल लक्ष्मी को प्राप्त करता है, पशु सुख साधन तथा धन धान्यादियों की भी प्राप्ति केवल पितृपूजनात् प्राप्नुयात पितृपूजनात्। क्योंकि जब पितृ प्रसन्न होते हैं तो वो अनेकों प्रकार के आशीर्वाद हमें प्रदान करते हैं। तो हमारा सभी का दायित्व है कि हम अपने पूर्वजों के निमित्त ये श्राद्ध कर्म हमें अवश्य करना चाहिए। तो हमारे जो पूर्वज थे उनकी जो जो तिथियां थी उन तिथियों पर आप अवश्य जो है श्राद्ध कर्म करें और जो पंच बलि बताई गई है वो बलियां अवश्य प्रदान करें, ब्राह्मण भोजन विशेष रूप से करें, दीन दुखियों को भोजन अवश्य करवाएं। और उसके विषय में आगे हम कुछ जानकारियां और भी प्राप्त करते हैं। तो श्राद्धों के अनेक प्रकार है, जैसे नित्य श्राद्ध, नैमित्तिक श्राद्ध, काम्य श्राद्ध, वृद्धि श्राद्ध, सपिंडन, पार्वण, गोष्ठी, शुद्धियर्थ श्राद्ध, कर्मांग श्राद्ध, तीर्थ श्राद्ध, यात्रार्थ, पुष्ट्यर्थ, अनेकों प्रकार के श्राद्ध है। इन श्राद्धों के माध्यम से अनेकों प्रकार की हमारी मनो अभिलषित कामनाओं की पूर्ति भी संपादित होती है। कहा गया कि गत वर्ष जिसकी मृत्यु हुई उसका श्राद्ध जो है चतुर्थी या पंचमी को कर देना चाहिए। पति के जीवन काल में मरने वाली स्त्री का श्राद्ध जो है मातृ नवमी के दिन कर देना चाहिए, यानी इन्हीं श्राद्धों में नवमी तिथि को।
घात चतुर्दशी के दिन ये कहा गया कि युद्ध में या किसी भी प्रकार से व्यक्ति मारा गया हो तो उनकी घात चतुर्दशी के दिन उनकी जो है उनका श्राद्ध कर देना चाहिए। और सभी पितरों के निमित्त हमें अमावस्या के दिन तो करना ही चाहिए, जिसे सर्वपैतृ अमावस्या भी कहा जाया कहा जाता है। तो हमारे पूर्वजों का जो जो तिथि थी, जो जो दिवस था, उस दिवस का विशेष रूप से ध्यान रखते हुए हमें जो है पिंडदान और ये श्राद्ध कर्म अवश्य करना चाहिए। गया श्राद्ध के विषय में तो अनेकों प्रकार की महिमा बताई गई है। ऐसे ही बद्रीनाथ धाम में ब्रह्म कपाली नामक स्थान है, वहां पर भी पितरों का श्राद्ध करने की अपार महिमा बताई गई है। तो हमारा जो वास्तविक उद्देश्य है कि इन श्राद्ध कर्मों में हमें हमारे पूर्वजों के प्रति अवश्य श्राद्ध संपादित करना चाहिए। इन श्राद्धों के माध्यम से हमारी जो भी कामनाएं होती है वो पितृ विशेष रूप से उसको उद्देश्य मान करके उसकी पूर्ति भी करते हैं। और हमारा दायित्व है, क्योंकि उनके द्वारा ही आज हम इस जीवन में हैं, तो ये दायित्व हमें अवश्य निभाना चाहिए, क्योंकि उन्हीं का दिया हुआ यह जीवन है। तो अपने पूर्वजों के प्रति अवश्य श्रद्धा व्यक्त करते हुए ये श्राद्ध कर्म आपका अपना दायित्व निभाते हुए अवश्य आपको संपादित करना चाहिए। ठीक है, इसी प्रकार की जानकारियां निरंतर जानने के लिए और कुछ जानकारियां आपको चाहिए तो उनके लिए आप मुझे कमेंट करके बताइए। निरंतर आपको वीडियो जो है शास्त्र प्रमाणिक जो वीडियो है वो आपको यहाँ पर इस चैनल पर उपलब्ध होंगे और जिनसे आप प्रमाणिक जानकारियां जो है वो जान सकेंगे। तो आज ही इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें और सभी तक ये जानकारी अवश्य प्रेषित करें। नमो नमः।